विकेट कीपर बल्लेबाज महेंदर सिंग धोनी की कपतानी में इंडियन प्रीमियन लीग की फ्रेंचाइजी चन्नेई सुपर किंग सबसे सफल टीमों में एक रही है इतना ही नहीं CSK सबसे ज़्यादा बार खिताब जीतने वाली दूसरी टीम भी है लेकिन कुछ दिनों से धोनी के CSK को छोड़ने की खबरे आ रही है जिस पर चन्नेई सूपर किंग्स ने चुपपी तोड़ते हुए कहा कि वा धोनी को नहीं छोड़ने वाले दरसर हाली में साल 2021 में धोनी को चन्नेई सूपर किंग्स के फ्रेंचाइजी से रिलीज करने की बाद सामने आई थी लेकिन इस सभी अफवाव पर पोड़ विराम लगाते हुए CSK ने ट्वीटर पर इस बात की जानकारी साजा की है एक मीडिया हाउस ने फोटो ट्वीट की थी जिस पर धोनी की फोटो के साथ लिखा था जवाब देते हुए CSK ने लिखा क्या धोनी रिलीज होना चाहते हैं पूर कप्तान IPL 2021 में प्रतिवन्दी टीम में शामिल हो सकता है इसका जवाब देते हुए फ्रेंचाइजी ने लिखा नहीं देश जानता है CSK इस ट्वीट से एक बात तो साफ हो गई कि धोनी फिलहाल 6 ने सुपर किंग्स का हिस्सा रहेंगे और उनके जाने का कोई प्लैन नहीं है रिपोर्ट्स की मताबिक धोनी खुट टीम से जाना चाते है ताकि CSK के पास और अच्छे प्लेयर खरीदने के लिए पैसे आ सके जब धोनी रिलीज होंगे तो CSK बाद ने उन्हें कम दाम में खरीद लेगी लेकिन फ्रेंचाईजी किसी भी कीमत पर धोनी को छोड़ना नहीं चाती इसके अलावा जहां तक भारतिय क्रिकेट टीम में धोनी की वापसी का सवाल है तो वाद 2020 में जनवरी के बाद वापसी कर सकते हैं आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहें तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब क्रिकेट केसरी पर देख रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अबन यादो बंजाब केसरी दिल्ली सब्सक्राइब करें